नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम मम सहोद्र। हे आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे हम उम्र भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है, स्वागत है आप सभी का। उस श्रृंखला को आगे बढ़ा रहे हैं जो हम मनचाही संतान को प्राप्त करना चाहते हैं, और मनचाही संतान को प्राप्त करने के लिए गृहस्थ जीवन को बहुत बड़ा योग कहा गया है, बहुत बड़ी तपस्या कही गई है। जैसी संतान और जैसी आहार विहार विचार वाली संतान आपको पैदा करनी है, वैसे ही आहार का, ऐसे ही विचार संस्कार आपको अपने अंदर पैदा करने होंगे, तभी वो संस्कार आपके बच्चों में आ पाएंगे, तभी आपके संस्कार के अनुरूप आपकी संतान पैदा होगी, तभी वो संतान तेजस्वी बनेगी, तभी वो संतान बुद्धिमान बनेगी। अब वो संतान हम कैसे प्राप्त करें, कैसे हमारी संतान तेजस्वी हो, उसके लिए शौच संतोष तपः स्वाध्याय ईश्वर प्रेणिनी धानानि, कि हमें पवित्र रहना चाहिए, घर में ज़्यादा गंदगी नहीं होनी चाहिए, अपने घर को साफ सुंदर रखना चाहिए, हमें तपस्या करनी चाहिए, बड़ों के कटु वचनों को सहन करने की ताकत होनी चाहिए, हमें दुश्मनों के वारों को सहन करने की भी ताकत होनी चाहिए, दूसरे की करी गई निंदा पर हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए, दूसरे के व्यवहार को देख करके उसके अनुरूप हमें गलत व्यवहार नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो उसका स्वभाव है, आपका अपना स्वभाव है। आप जिस स्वभाव के हैं, जब वो अपना दुष्ट स्वभाव नहीं छोड़ सकता तो आप अपना दयालुता का स्वभाव कैसे छोड़ रहे हैं? क्या आपके माता-पिता ने आपको दूध नहीं पिलाया? क्या आपके माता-पिता ने आपको जन्म नहीं दिया? क्या आप अनाथ थे? अगर आपके माता-पिता ने जन्म दिया है, आप सनाथ हैं, माँ-बाप का दूध और संस्कार आपके अंदर हैं, तो आपको अपने संस्कारों का परित्याग न करके दूसरे के संस्कारों को बदलने की ताकत होनी चाहिए। और यही ताकत को कहते हैं तप। तप कोई एक टांग पर खड़े हो जाना तप नहीं है, भूखा रहना तप नहीं है, मात्रा आरतियां करना, घंटा वादन करना तप नहीं है। तप है उन विचारों को, उन संस्कारों को अपने अंदर सम्मोहित करना। तप है उसी के अनुसार अपना जीवन यापन करना। एक बार एक व्यक्ति कहता है, वेद पढ़े हुए व्यक्ति से एक सनातन धर्म का व्यक्ति पूछता है कि ये पुजारी हूं मैं, और बड़े गर्व के साथ कहता है मैं पुजारी हूं।
को वेद का पढ़ा हुआ व्यक्ति कहता है, आप पुजारी हैं, लेकिन आपका किसी पर प्रभाव क्यों नहीं पड़ता? तो पुजारी हंस करके कहता है कि मैं तो रोज़ाना प्रयत्न करता हूँ, लेकिन नहीं पड़ता तो मैं क्या करूँ? तो वेद का पढ़ा हुआ विद्वान, जिसको द्विवेदी, त्रिवेदी, चतुर्वेदी कहते थे, वो चतुर्वेदी विद्वान कहता है, बस यही एक अंतर है कि आप मानते हैं लेकिन जानते नहीं। जब आप जानना शुरू कर देंगे तो लोग आपकी बातों को मानना शुरू कर देंगे। आप जानते नहीं कि आप क्या कर रहे हैं। आपने पूजा और पुजारी क्यों कहा गया ये आप जानते नहीं। बोले जी मुझे पुजारी तो इसलिए कहा गया कि मैं पूजा करता हूँ। तो वेद का विद्वान कहता है कि पूजा करना पुजारी नहीं है, पूजा अरी मतलब जो पूजा का दुश्मन है उसको कहते हैं पुजारी। क्योंकि बार बार आप भगवान के सामने, उस मूर्ति के सामने दीपक लगा करके बार बार उसको घुमाते हैं, अगर देखिए, लेकिन देख करके आप बताते नहीं कि आप क्या बताना चाहते हैं। आप उच्च स्वर से गाते हैं, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपिस तेहु लो लोको उगागर। इस तरह से आप आरतियाँ जोर शोर से करते हैं कि उसका ध्यान ये नहीं जाता कि मैं क्या दिखाना चाहता हूँ। इस आरती का अर्थ क्या है? इस आरती का अर्थ यही है कि जिस मनुष्य के द्वारा बनाई गई इस मूर्ति को मैं दिखा रहा हूँ, ये मात्र मूर्ति है। और इस मूर्ति पर जो कल भोग लगाया था, जो वस्त्र तैने पहनाए थे, जो मालाएं पहनाई थी, उस मूर्ति ने न तेरी माला कभी ली, न तेरा भोग कभी लिया, जो आपने चढ़ाया कुछ इसने नहीं लिया। एक इंच भी ये मोटी नहीं हुई, एक इंच भी ये छोटी नहीं हुई, जो आपने इतने वर्षों से भोग लगाया, दूध चढ़ाया, भील पत्र चढ़ाए, न जाने क्या क्या किया, इसने एक इंच मात्र भी अपने स्वरूप को कभी नहीं बढ़ाया। इन्होंने कभी आपकी बात का जवाब नहीं दिया। आप रोज़ाना इससे मांगते हैं, कहते हैं, कभी आपको जवाब नहीं दिया। तो आप इसको छोड़ करके यहाँ पूजा पाठ न करके, पुजारी का मतलब है इस मूर्ति को न पूज करके आप भगवान के द्वारा बनाई गई उन मूर्तियों की पूजा कीजिए जिस मूर्ति ने आपको जन्म दिया है। आपकी जन्मदात्री जो मूर्ति है आप उसकी पूजा कीजिए, उसके सामने आप रोज़ाना यज्ञ कीजिए, उसके सामने रोज़ाना आप घी की आहुति डालिए, उसको आप रोज़ाना अपने हाथ से हाथों से भक्ष्य पदार्थ बना करके खिलाइए। उसके पास वस्त्र नहीं है तो पहनने के लिए उसको वस्त्र दीजिए।
जब भगवान के द्वारा बनाई गई मूर्ति के साथ ऐसा व्यवहार करेंगे तो आपके इष्ट देव प्रसन्न हो जाएंगे। यहाँ जो मनुष्य के द्वारा बनाई गई ये मूर्ति है, इस मूर्ति पर कुछ नहीं होना। जब ये सार, ये रहस्य आपकी समझ में आ जाएगा तो जिसको आप भगवान कहते हैं, उस हिमालय प्रदेश में रहने वाले राज ऋषि शिव नाम के व्यक्ति को, जो पारद का ज्ञाता था, जो पारी को जानता था, पारी को सिद्ध करना जानता था और जो रसायन का निर्माता था, उस शिव को कल्याण के लिए जब पारे का प्रयोग बनाया गया, उस शिव ने एक बार अपने दो पुत्रों को, जिसका एक नाम गणेश था और दूसरे को कार्तिकेय था, उसने कहा कि जाओ आप ब्रह्मांड का चक्कर लगा करके आइए और देखिए ब्रह्मांड में कहाँ क्या और कौन सी चीज़ अच्छी है। तो कार्तिकेय अपना घोड़ा लेकर के ब्रह्मांड का चक्कर लगाने के लिए दौड़ पड़ते हैं, लेकिन गणेश जी वहीं अपने माता पिता के पैरों को दबाते रहते हैं। और जब दूर से वो घोड़ा कार्तिकेय का आता हुआ दिखाई देता है, भाग करके अपने माता और पिता का चक्कर लगा करके हाथ जोड़ करके खड़ा हो जाता है। तो पार्वती शिव की तरफ देखती है कि भगवान ये क्या है। तो शिव भी हंसते हुए कहते हैं, इन्हीं से पूछिए जिस गणेश को मैंने गण ईश बताया है, समूह का राजा बताया है, इस गणेश से ही पूछिए, क्योंकि इसको राज की पदवी इसीलिए मैंने नहीं दी कि ये गणेश है। गण का भावार्थ भी आपको समझना चाहिए, क्योंकि मैंने इसका नाम इसलिए रखा है कि ये समूह का राजा बन सकता है, इसके अंदर बुद्धि भी है और बुद्धि के अलावा ये सबसे तगड़ा सेनापति भी है। सेनापति इसलिए है कि इसका नाक बड़ा है। इसका नाक इसलिए बड़ा नहीं कि हमने जो मूर्तियों में इसको हाथी का नाक लगा दिया, ये नहीं है। इस नाक का अर्थ है कि ये सूंघ करके बता सकता है, सौ योजन दूरी पर भी ये बता देगा कि धूल उड़ रही है, अग्नि जल रही है, या कौन सी घटना वायु के द्वारा, वा गति गंधन है यो प्रसारयति, जो दूर से सौ योजन दूर से वायु को सूंघ करके बता सकता है कि वहाँ रथी तो नहीं आ रहे, कोई सारथी लड़ने वाला तो नहीं आ रहा, किसी ने अग्नि को तो नहीं जलाया है, या वहाँ पानी तो नहीं है। इस तरह का ये दूरदृष्टि विद्वान तेरा बच्चा जब ऐसा कार्य कर रहा है तो इसी से पूछिए कि उसने ये चक्कर क्यों लगाया है, उसने ब्रह्मांड का चक्कर क्यों नहीं लगाया।
तो गणेश जी हंस करके कहते हैं कि क्योंकि ब्रह्मांड से बड़ी माता और पिता हैं, माता पिता का जब आपने चक्कर लगाने के लिए कहा तो मैंने अपने माता पिता का चक्कर लगा लिया। और जब मैं अपने माता पिता की सेवा करूंगा तो समझो ब्रह्मांड में स्थित जितने भी ग्रह नक्षत्र हैं, चाहे वे पृथ्वी है, चाहे सूर्य है, बुध है, बृहस्पति है, शुक्र है, शनि है, ये सभी ग्रह हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि सभी ग्रहों के आश्रयदाता मेरे माता पिता हैं। और जब मेरे माता पिता खुश हैं तो मैंने अपने आराध्य देव को खुश किया है, और जब वो खुश है तो उससे निर्मित ये कोई ग्रह नक्षत्र, ये संतान, ये प्रजा मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, इसलिए मैंने आपका चक्कर लगाया है। कल फिर इसी विषय पर फिर बात करेंगे, आपके सहयोग की कामना के साथ कि आप अपने मन को दृढ़ कीजिए, आप जानिए, मात्र मानना नहीं है, आप क्यों मानते हैं ये जानना आपका अधिकार है, और ये अधिकार आपको वेद देता है। इसलिए महर्षि दयानंद सरस्वती ने कहा है, वेद का पढ़ना और पढ़ाना, सुनना और सुनाना सब आर्यों का परम धर्म है। जय आर्य, जय आर्यवर्त, जय भारत, जय भारती।
आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स और लाइक अवश्य शेयर करें। सभी महिलाओं से हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि वे इस मिशन में अवश्य हमारे साथ जुड़ें, जिससे आने वाली आपकी संतान आपके बुढ़ापे का सहारा बने, आपका भाई, आपका पति, आपका पिता सर्वगुण संपन्न, यजकर्ता एवं मातृ पितृभक्त बने। हमारा मिशन है अंग्रेजी दवाओं को भगाना और आयुर्वेद को अपनाना।